देश में बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी को लेकर कांग्रेस लगातार केंद्र सरकार पर हमलावर है। एक तरफ राहुल गांधी कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत जोड़ो अभियान चला रही है, दूसरी तरफ यूथ कांग्रेस सरकार के खिलाफ हमलावर है। मंगलवार को जमशेदपुर में यूथ कांग्रेस की ओर से भोंपू बजाओ पीएम जगाओ रैली का आयोजन किया गया, जिसमें युवा कांग्रेसी साक्षी आम बागान से लेकर जिला मुख्यालय तक भोंपू बजाते हुए पहुंचे और जिला मुख्यालय पर जोरदार प्रदर्शन किया। इस संबंध में जानकारी देते हुए प्रदेश यूथ कांग्रेस की उपाध्यक्ष सह जिला प्रभारी निशा भगत ने बताया कि जब देश में पेट्रोल 60 से 70 रुपए के बीच और एलपीजी सिलेंडर के दाम 600 से 700 के बीच थे, उस वक्त भाजपा ने इसे महंगाई का मुद्दा बताकर लोगों को सरकार के खिलाफ भड़काकर गुमराह कर सत्ता हासिल किया था। 15 लाख रुपए का सब्ज बाग दिखाकर सत्तासीन हुई भाजपा सरकार हर मोर्चे पर विफल साबित हो रही है, चाहे महंगाई का मुद्दा हो या बेरोजगारी का, सभी मोर्चे पर प्रधानमंत्री पूरी तरह से विफल रहे हैं।
हम लोग भोंपू बजा करके केंद्र की जो सरकार है, जो बीजेपी की सरकार है, नरेंद्र मोदी की सरकार है, अमित शाह की जो सरकार, आरएसएस की जो सरकार है, उनको भोंपू बजा के ये बताना चाह रहे हैं कि जो बेरोजगारी है चरम सीमा पे है, महंगाई चरम सीमा पे है, आप के कान में जू तक नहीं रेंग रहा है। जो दर्द है, जो शिक्षा हासिल किए हैं, जो नौजवान नौ युवतियां जो हासिल किए हैं शिक्षा, आज बेरोजगार नहीं है, जिसकी वजह से आज आपकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि पकोड़ा तलो। क्या आज एमबीए किए हुए हैं बच्चे, क्या पकोड़ा तलने के लिए? क्या डॉक्टरेट कर रहे हैं लोग पकोड़ा तलने के लिए? इतना मुश्किल से कोई जमीन बेच करके पढ़ाता है, कोई कर्जा लेके पढ़ाता है अभिभावक, आज सुसाइड करने पे तुले हुए हैं लोग। आप पूछना चाहती हूँ स्मृति ईरानी जी से, जब 400 रुपया का गैस मिलता था तो रास्ते में बैठ करके कहती थी महंगाई डैन खा गई। आज कहाँ है स्मृति ईरानी जी, किस कोने पे बैठी है जब 1000 रुपया पार चला गया? आज जो लोग रिक्शा चलाते हैं, जो लोग दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, टैक्सेस बढ़ा दिया गया दाल में, चावल में, दही में, दूध में। आप बताइए कि इस तरीके से स्थिति में हम भोंपू ना बजाएं तो क्या करें? आज जो हम लोग बेरोजगार युवक युवतियां हैं, कान खोलने का काम कर रहे हैं आपका, अगर नहीं खुलेगा तो मैं चेतावनी दे रही हूं हमारे सारे युवाओं के माध्यम से 24 चुनाव में आने वाला समय में बीजेपी को सत्ते से उखाड़ फेंकने का काम हम करेंगे।
News Wing के लिए जमशेदपुर से गंगाधर पांडे की report।
Four Season, a multi-cuisine family restaurant. First restaurant which is based on the theme of four different seasons. For booking, contact 97982 83015 8210 276 272. First floor, above Platinum Bajaj near Khalifa Tower, Kanke Road, Ranchi.